लगभग सभी घरों में दिन की शुरुआत चाय के कप से होती है। पानी के बाद चाय भारतीय घरों में पीने जाने वाली सबसे ज़्यादा आम पेय पदार्थ है। चाय की लोकप्रियता भारत में दोस्तों इतनी ज़्यादा है कि कई लोग चाय के इतने ज़्यादा शौकीन होते हैं कि वो दिन में चार से पाँच कप चाय पी जाते हैं। भारत में चाय दोस्तों कई तरीके से बनाई जाती है और ये भारतीय डिशेस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट भी है। लेकिन दोस्तों आज के समय में चाय के भी आपको कई सारे वैरायटीज़ देखने को मिलते हैं। ऐसे में दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं पांच ऐसी चाय के बारे में जिनके फ़ायदे तो हैं ही, लेकिन दोस्तों इनके अलावा आपको इन चाय में कई सारी वैरायटीज़ भी देखने को मिलती हैं, कई सारे बेनिफिट आपको देखने को मिलते हैं, कई सारे डिफरेंसेस आपको देखने को मिलते हैं। चाहे आप बात करें टेस्ट की, फ्लेवर की, इंग्रेडिएंट की, तो दोस्तों कई तरह की चाय यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं। नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आप सभी का हमारे channel the daily product comparison पर। दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं, साथ ही आपको भी बताने वाले हैं दोस्तों पांच ऐसी चाय के बारे में जो कि अलग-अलग जगह पर आपको मिलती हैं, जिनको पीने के अपने ही फ़ायदे हैं दोस्तों। तो हमारे साथ अगर आप भी इन चाय के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए, जिससे कि दोस्तों आपकी और इन्फॉर्मेशन बढ़े और आप भी दोस्तों इन चाय को ट्राई करें। क्योंकि देखिए रेगुलर चाय तो हम सभी पीते हैं, कुछ नया भी हमें ट्राई करते रहना चाहिए, इसलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट तक आपको जुड़े रहना है। साथ ही हमारे वो दोस्त जो पहली बार हमारे साथ वीडियो में जुड़े हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, जिससे आगे भी दोस्तों आपको ऐसी ही वीडियोज़ मिलती रहें। तो आज दोस्तों जो हमने पांच अलग-अलग चाय ली हैं, हो सकता है आपने इनका नाम सुन रखा हो, लेकिन फिर भी दोस्तों इन सभी चाय में आपको कुछ ना कुछ अलग देखने को मिलेगा। आज के दोस्तों जो हमारे टॉप फाइव टी प्रोडक्ट हैं उनमें शामिल हैं Taj Mahal rich masala tea, organic India Tulsi tea, Brooke Bond red label natural care tea, Dabur Vedic Suraksha black tea और दोस्तों लिप्टन दार्जिलिंग टी। अब इन सभी दोस्तों अलग-अलग चाय में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलते हैं इसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं, साथ ही इन्हें करेंगे कंपेयर। तो दोस्तों अगर हम बात करें क्वांटिटी या वेट की दोस्तों, तो ताजमहल रिच मसाला टी में आपको दोस्तों 25 टी बैग देखने को मिलते हैं जो आपको मिल जाते हैं जस्ट रुपीज़ वन फिफ्टी। बात करें दोस्तों organic India तुलसी टी की, तो यहाँ पर दोस्तों आपको 25 टी बैग्स देखने को मिलते हैं एट जस्ट रुपीज़ वन सिक्सटी एट, यानी एक सौ अड़सठ रुपये में दोस्तों आपको 25 टी बैग मिल जाते हैं तुलसी टी के। Brooke Bond red label natural care tea की दोस्तों अगर हम बात करें तो 250 ग्राम का दोस्तों पैकेट आपको मिलता है वन फिफ्टी रुपीज़ का, यानी 250 ग्राम टी दोस्तों आपको मिल जाता है जस्ट रुपीज़ वन फिफ्टी। Dabur Vedic Suraksha black tea की दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको टी बैग देखने को मिलते हैं 25 tea bags at just rupees one fifty nine, यानी एक सौ उनसठ रुपये में दोस्तों आपको मिल जाते हैं 25 टी बैग। वहीं लिप्टन दार्जिलिंग टी की दोस्तों अगर हम बात करें तो 100 ग्राम का दोस्तों लिप्टन दार्जिलिंग टी आपको मिल जाता है एट जस्ट रुपीज़ वन सेवेंटी one.
तो यहाँ पर दोस्तों आपने देखा कि कितने क्वांटिटी या कितना वेट में आपको कितने प्राइस में दोस्तों ये टी देखने को मिल जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अदर क्वांटिटी में भी आपको ये देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर हम बात करें ताजमहल रिच मसाला, तो ये दोस्तों 25 टी बैग का एक पैकेट आता है। वहीं दोस्तों ऑर्गेनिक इंडिया तुलसी की बात करें तो 100 ग्राम का दोस्तों यहाँ पर टिन पैक भी देखने को मिलता है। organic India तुलसी टी की ओर से। Brooke bond red label की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये आपको मिल जाता है 100 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम और 1 केजी पैक में भी दोस्तों आपको ये चाय देखने को मिल जाती है। डाबर वैदिक सुरक्षा ब्लैक टी की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 25 टी बैग्स में आपको देखने को मिलती है, यानी कि एक पैक आता है दोस्तों जिसमें आपको 25 टी बैग्स देखने को मिलते हैं। लिप्टन दार्जिलिंग टी की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये आपको 100 ग्राम में मिल जाता है, 200 ग्राम में मिल जाता है और आपको मिल जाता है 500 ग्राम में। अब कौन सी कंपनी दोस्तों ने मैन्युफैक्चर करती हैं, तो दोस्तों अगर हम बात करें ताजमहल रिच मसाला की दोस्तों इसको बनाते हैं Hindustan Unilever limited. Organic India दोस्तों अपने खुद के प्रोडक्ट बनाता है organic India के नाम से। Brooke bond red label को दोस्तों बनाते हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर और डाबर को दोस्तों बनाते हैं डाबर इंडिया लिमिटेड। वहीं दोस्तों लिप्टन दार्जिलिंग टी को भी दोस्तों बनाते हैं यूनिलीवर ग्लोबल कंपनी। तो यहाँ पर दोस्तों ज़्यादातर जो चाय है वो हिंदुस्तान यूनिलीवर की ओर से या फिर यूनिलीवर ग्लोबल कंपनी की ओर से बनाई जाती हैं। सभी प्रोडक्ट दोस्तों आपको ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में आराम से मिल जाते हैं, यानी कि आप अपने पास के किसी भी स्टोर से दोस्तों इन प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। इन केस दोस्तों अगर आपको वहाँ पर लोकेलिटी में ये प्रोडक्ट नहीं मिलते हैं तो दोस्तों आप इन्हें ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, किसी भी वेबसाइट से दोस्तों आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, इन चाय में आपको क्या इंग्रेडिएंट देखने को मिलते हैं, यानी कि आप इन चाय को क्यों खरीदें अगर आपको इन्हें खरीदना है, क्योंकि आप तो ऑलरेडी चाय पी रहे हैं, आप काफ़ी सालों से दोस्तों कुछ पर्टिकुलर प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं, तो आपको इन्हें चेंज करने की रिक्वायरमेंट क्यों है? तो दोस्तों आपको चेंज करने की रिक्वायरमेंट है इनके इंग्रेडिएंट के चलते, क्योंकि इन सभी चाय में दोस्तों अलग-अलग इंग्रेडिएंट आपको देखने को मिलेंगे। अगर दोस्तों हम बात करें ताजमहल रिच मसाला टी की दोस्तों, इसमें आपको देखने को मिलता है फाइनेस्ट टी दोस्तों, फ्रेश लीव आपको देखने को मिलते हैं, नटमैग आपको इसमें मिक्स देखने को मिलता है, कार्डमम आपको देखने को मिलता है, जिंजर और आपको देखने को मिलता है सिनेमन। तो दोस्तों ये सारे इंग्रेडिएंट यहाँ पर एडेड रहते हैं। अगर हम बात करें ताजमहल रिच मसाला टी के, मसाला टी दोस्तों आप सभी ने सुना होगा, मसाला टी जाना जाता है, फेमस है दोस्तों अपने नाम के लिए। तो अगर आप भी मसाला टी ट्राई करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस टी को ज़रूर परचेज़ करें। बात करें organic India के तुलसी टी की दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है 1.7 ग्राम इन्फ्यूजन बैग, जिसमें दोस्तों आपको देखने को मिलता है कृष्णा तुलसी, वन तुलसी और आपको देखने को मिलता है राम तुलसी। यानी दोस्तों तुलसी के जो तीन वैरायटी होते हैं वो तीनों वैरायटी दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। और हर टी बैग में दोस्तों आपको देखने को मिलता है 1.74 ग्राम, यानी हर टी बैग दोस्तों आपको 1.74 ग्राम का मिलता है, जिसमें आपको तीनों तुलसी की वैरायटी मिल जाती है, जो कि दोस्तों अपने आप में यूनिक है।
बात करें दोस्तों Brooke Bond red label natural tea की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको टी देखने को मिल जाता है। उसके अलावा दोस्तों आपको फ्लेवर देखने को मिल जाता है कार्डमम, जिंजर और तुलसी का। इसके अलावा दोस्तों इस चाय में आपको देखने को मिल जाता है अश्वगंधा एंड लिकोराइज। तो यहाँ पर दोस्तों कई सारे इंग्रेडिएंट देखने को मिल जाते हैं। सबसे यूनिक जो चीज़ है दोस्तों वो है अश्वगंधा, जो कि दोस्तों अक्सर चाय में देखने को नहीं मिलता है। यानी कि अगर आपको इम्यूनिटी बढ़ानी है अपनी तो इस चाय को आप ज़रूर पीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सिर्फ आप चाय नहीं पियेंगे, यहाँ पर आप अपनी हेल्थ को भी एनकरेज करेंगे। तो दोस्तों हेल्थ के लिए ये चाय बहुत अच्छा हो सकता है, इसको आप ज़रूर ट्राई करें। बात करें दोस्तों डाबर वैदिक सुरक्षा ब्लैक टी की, तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं तुलसी, दालचीनी, मुनक्का, काली मिर्च और आपको देखने को मिलता है शुंठी, यानी कि आपकी किचन में पाए जाने वाले वो सभी मसाले दोस्तों आपको इस चाय में देखने को मिलते हैं। तो ये भी चाय दोस्तों आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। लिप्टन दार्जिलिंग टी की दोस्तों बात करें तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको देखने को मिलते हैं दार्जिलिंग टी लीफ, यानी दार्जिलिंग के दोस्तों जो चाय है, जहाँ पर चाय उगाई जाती है, उसकी फ्रेश नेचुरल पत्तियाँ दोस्तों आपको देखने को मिलती हैं इस चाय के अंदर। तो दोस्तों अगर आप भी ट्राई करना चाहते हैं दार्जिलिंग की इस चाय को, तो दोस्तों इस Lipton tea को ज़रूर खरीदिए। अब इन चाय को पीने के बेनिफिट क्या होते हैं, इंग्रेडिएंट के बारे में दोस्तों हमने बात कर लिया है, कहीं ना कहीं बेनिफिट को भी हम थोड़ा बहुत डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन डिटेल में थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों। अगर हम बात करें दोस्तों ताजमहल रिच मसाला टी की दोस्तों, तो इसके जो बेनिफिट है उसमें आपको देखने को मिलता है एक एरोमेटिक एक्सपीरियंस दोस्तों सबसे पहले आपको देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों आपकी हेल्थ के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है दोस्तों, क्योंकि इसमें होता है नटमेग, कार्डमम, जिंजर और सिनेमन, यानी कि दोस्तों सर्दी जुकाम की आपको परेशानी हो आप इस चाय को ज़रूर पीजिए। आपकी सर्दी जुकाम की परेशानी दोस्तों बहुत ही कम समय में दूर हो जाती है। साथ ही दोस्तों आपकी हेल्थ को ये प्रमोट भी करता है, इसलिए दोस्तों आप इस चाय को पी सकते हैं। बात करें दोस्तों ऑर्गेनिक इंडिया तुलसी की दोस्तों, तो यहाँ पर ये दोस्तों आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने का काम करता है। उसके अलावा किसी भी तरीके की सर्दी जुकाम हो, आपको खांसी हो दोस्तों, आप इस चाय को पी सकते हैं। आपके मूड को दोस्तों अपलिफ्ट करने का ये काम करता है। मूड ख़राब रहता हो दोस्तों, अगर आप बहुत जल्दी डिप्रेस हो जाते हो तो दोस्तों तब भी आप इस चाय को ले सकते हैं, या आपके मूड को अपलिफ्ट करने का काम करता है। मूड को अपलिफ्ट करने का काम करता है, आपके स्ट्रेस को कम करता है, डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग करता है, मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। दोस्तों इसमें कई सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, तो दोस्तों आपकी स्किन को भी अच्छा रखने का काम करता है। तो कई सारे फायदे हैं दोस्तों ऑर्गेनिक इंडिया के तुलसी टी की। बस आपको इसको एक एक कप वार्म वाटर में दोस्तों आपको इसे डालना होता है और उसे तीन चार बार डिप करना होता है। बात करें दोस्तों Brooke Bond red label natural care tea की दोस्तों, तो इसके भी अपने ही फ़ायदे हैं दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये आपको हेल्प करता है सर्दी खांसी से दूर रखने में, आपके स्ट्रेस लेवल को कम करने का काम करता है, साथ ही दोस्तों प्रमोट करता है, एनहेंस करता है आपकी इम्यूनिटी को। यानी इम्यूनिटी दोस्तों अगर आप बूस्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस चाय को ज़रूर ऐड करें अपनी लाइफ में, अपने डेली रूटीन में। वहीं दोस्तों डाबर वैदिक सुरक्षा ब्लैक टी की अगर हम बात करें तो दोस्तों ये भी आपके इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करता है, स्ट्रेस को कम करता है, इन्फ्लेमेशन को कम करता है दोस्तों, साथ ही आपके डाइजेशन और मेटाबॉलिज्म को भी एनहेंस करने का ये काम करता है।
लिप्टन दार्जिलिंग टी की दोस्तों अगर हम बात करें तो आपकी बॉडी को दोस्तों बचाता है इफेक्ट ऑफ स्ट्रेस, यानी कि स्ट्रेस से दोस्तों ये दूर रखने का काम करता है, इम्यूनिटी बढ़ाता है, कामिंग और सूदिंग होता है दोस्तों, आपके मूड को बहुत अच्छा रखता है, आपको काम रखता है, गुस्सा आपको नहीं आता है। इसके अलावा दोस्तों रिच होता है एंटीऑक्सीडेंट में, तो आपकी स्किन के लिए भी दोस्तों ये अच्छा माना जाता है। तो इन सभी चाय के दोस्तों अपने अपने फ़ायदे हैं, तो इन चाय को दोस्तों आप अपनी लाइफ में ज़रूर ऐड करें अगर आप भी दोस्तों इन हेल्दी बेनिफिट को उठाना चाहते हैं। अब किस तरह से दोस्तों आप इन चाय को यूज़ कर सकते हैं, कैसे आपको बनाना चाहिए इन्हें, तो दोस्तों आप इन्हें बना सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं बॉइलिंग वाटर और मिल्क के साथ में। स्पेशली अगर हम दोस्तों बात करें ताजमहल रिच मसाला टी की, दोस्तों यहाँ पर आप दूध का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सभी चाय में दोस्तों आपको दूध यूज़ नहीं करना है क्योंकि ज़्यादातर चाय दोस्तों विदाउट मिल्क ली जाती हैं। उसके अलावा दोस्तों ऑर्गेनिक इंडिया की तुलसी चाय की बात करें तो यहाँ पर आपको इन्फ्यूजन बैग को डालना है एक कप में, वहाँ पर दोस्तों आपको बॉयल वाटर वहाँ पर डालना है। इन्फ्यूजन बैग को दोस्तों आपको तीन से पाँच मिनट तक वहाँ पानी में रहने देना है। अगर आप दोस्तों स्वीट लेना चाहते हैं तो नेचुरल स्वीटनर आप यूज़ कर सकते हैं, हनी आप वहाँ पर ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तीन से चार बार दोस्तों आप डिप कर सकते हैं इन्फ्यूजन बैग को, जिसके भी अच्छे से वो दोस्तों वहाँ पर मिक्स हो जाए। उसके बाद दोस्तों आप इसको इंजॉय कर सकते हैं, जो कि आपकी हेल्थ को ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा प्रमोट करने का काम करता है। बात करें दोस्तों Brooke bond red label tea की, तो दोस्तों आप इसको बॉइलिंग वाटर में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप मिल्क का यूज़ कर सकते हैं और नेचुरल शुगर को दोस्तों आप इसमें ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के लिए। डाबर वैदिक सुरक्षा ब्लैक टी की दोस्तों अगर हम बात करें तो इसको बनाने के लिए दोस्तों आपको टी बैग को लेना है, उसको आपको प्लेस करना है कप में दोस्तों, बॉइलिंग वाटर को ऐड करना है वहाँ पर। उसके बाद दोस्तों आपको दो से ढाई मिनट तक उसे ब्रू होने देना है और दोस्तों उसके बाद आपको टी बैग को निकाल देना है और फिर आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आप प्रिपेयर कर सकते हैं इस ब्लैक टी को। यहाँ पर कुछ भी आपको अलग से ऐड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इन केस अगर आपको स्वीटनर पसंद है तो दोस्तों आप स्वीटनर ऐड कर सकते हैं, लेकिन नेचुरल स्वीटनर का ही यूज़ करें। दार्जिलिंग टी की दोस्तों अगर हम बात करें तो बॉइल्ड वाटर को दोस्तों आपको डालना है एक कप में। उसके अलावा दोस्तों एक टीस्पून दार्जिलिंग टी को वहाँ पर आपको ऐड कर देना है, उसको कवर कर दीजिए दोस्तों और तीन से पाँच मिनट तक दोस्तों आपको इसे ब्रू करना है। इसके बाद दोस्तों आप अपने कप को एंजॉय कर सकते हैं। बाद में चाहें तो आप दोस्तों मिल्क और शुगर भी वहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप प्रिपेयर कर सकते हैं अपनी दार्जिलिंग टी को और एंजॉय कर सकते हैं दोस्तों एक इंजॉयबल टेस्टी सिप को। दोस्तों इन सभी प्रोडक्ट को यूज़ करते समय कुछ प्रिकॉशन दोस्तों आपको लेने की ज़रूरत है। प्रिकॉशन के तौर पर दोस्तों बहुत ही कॉमन से प्रिकॉशन है, जैसे कि दोस्तों आप जो भी यूज़ कर रहे हैं टी को दोस्तों उसे रूम टेम्परेचर पर रखें दोस्तों, बहुत ज़्यादा ठंडे या गर्म इन्वायरमेंट में रखने से बचें। बच्चों से दोस्तों किसी भी चीज़ को हमें दूर रखना चाहिए, स्पेशली छोटे बच्चे होते हैं जो चल नहीं पाते हैं दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों आंखों से अपने दूर रखें और अगर इन केस आंख में चला भी जाता है तो तुरंत आंख को अपने धो लें वाटर से, उसके बाद दोस्तों ये नॉर्मल हो जाता है। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे पांच प्रोडक्ट जिसमें हमने बात की टॉप फाइव टी प्रोडक्ट के बारे में। दोस्तों कौन से हैं वो टॉप फाइव टी प्रोडक्ट जिसमें आपको डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, क्या सिमिलरिटीज़ देखने को मिलती हैं दोस्तों। अगर आपको दोस्तों इनमें से कोई भी टी इंटरेस्टिंग लगा हो तो दोस्तों आप उसे परचेज कर सकते हैं, उसको ट्राई कर सकते हैं, रिप्लेस करके देखिए दोस्तों अपने रेगुलर टी से, हो सकता है दोस्तों आपको इसमें ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिले। इसी के साथ दोस्तों वीडियो भी अगर आपको बेनिफिशियल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही और भी वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जिससे कि आगे भी दोस्तों आपको हमारी वीडियोज़ ऐसे ही मिलती रहें और आप जुड़े रहें हमारे channel the daily product comparison के साथ। वीडियो में आप सभी लास्ट तक बने रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।